हेलो, नमस्ते, कैसे हो फ्रेंड्स? मैं हूँ सीमा, स्वागत करती हूँ अपने चैनल Seema's Creativity में। तो आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, और आज दिन है, आज हम बनाने जा रहे हैं छोटे बच्चे के लिए, एक साल से ऊपर के बच्चे के लिए घर पर सेरेलेक्स कैसे बनाएँगे वो बनाएँगे। तो आप इस वीडियो में देखेंगे कि घर पर सेरेलेक्स कैसे बना सकते हैं और आप अपने हाथ से बनाओगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा और हेल्दी रहेगा और मार्केट से तो महंगा भी बहुत पड़ता है और उसमें उतना वो नहीं होता है। तो आप अपने हाथ से कैसे बना सकते हो इस वीडियो में आप देखोगे। तो उसके लिए हमने लिया है दाल, तो ये मसूर दाल है और ये चना दाल है और अरहर दाल और मूंग दाल। तो मूंग दाल हमने धुली हुई मूंग दाल लिया है बिना छिलके वाली। और ये है बादाम, काजू, मूंगफली और ये दलिया है और ये चावल है। तो ये सारी चीज़ें हम लिया है। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले हमें इन्हें धुलना है। तो अब हमने एक बाउल लिया है, तो उसमें मूंग दाल डालेंगे। सारी दालें हमने दो दो चम्मच लिए हैं, ज़्यादा नहीं लिए हैं। अब इसमें मसूर दाल डालेंगे, चना दाल डालेंगे और ये अरहर दाल डालेंगे। इसको लोग तुअर दाल भी बोलते हैं। तो ये चावल भी हम इसमें डाल देंगे, इसमें पानी डाल देंगे और दो से तीन बार इसको अच्छे से धुल लेंगे। तो आप देख सकते हैं पानी कितना गंदा हो चुका है। तो दो तीन से तीन, दो से तीन बारी अच्छे से इसको साफ करके धुलेंगे। ये दाल चावल हमने धुल लिया है, अच्छे से साफ हो चुके हैं। तब इसमें पानी डाल देंगे और इसको ढककर भीगने के लिए रख देंगे। तो इसको दो से तीन घंटे के लिए हम भीगने के लिए रख देते हैं, ढक देते हैं और दो से तीन घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे। दो से तीन घंटे हमारे हो चुके हैं। तो दाल हमारी अच्छे से भीग चुकी है, आप लोग देख सकते हो दाल कितने अच्छे से भीग गई है। तो अब हमने क्या किया है, इसको दाल को हमें निकाल लेंगे। तो हमने यहाँ पे एक सूती टॉवल बिछा रखी है, तो इसी टॉवल पे हम ये डालेंगे निकाल कर और इसको फैला देंगे। तो सारे अब ऐसे आपको हो सके ना तो इसको थोड़ी देर के लिए मतलब रख दीजिएगा ताकि इसका पानी एकदम निचोड़ जाए अच्छे से। तो मैंने तो नहीं रखा, ऐसे डायरेक्ट टॉवल में डालकर इसको फैला दी हूँ और इसको तीन से चार घंटे के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। और यदि आपके यहाँ ज़्यादा ठंडा मौसम है और इसको पंखा चलाकर ही छोड़ना, यदि आप पंखा नहीं चला सकते हो तब आप इस तरह से तौलिए से पोंछ कर और फिर थोड़ी देर के लिए इसको सूखने के लिए छोड़ दीजिएगा। और ये जब अच्छे से सूख जाएगी, तब हमें इसको आगे का प्रोसेस करना है। तो मैंने तौलिए से पोंछ कर इसको एक से दो घंटे के लिए छोड़ दिया था। और क्योंकि सर्दी है तो पंखा तो चला नहीं सकते हैं और इसको धूप में नहीं सुखाना है। और इधर देखिए मैं बादाम को भी भिंगा दी हूँ। जब तक वो सूखेगा तब तक इधर बादाम भी भीग जाएँगे। तो बादाम को भी मैंने भिंगा दिया है। तो अब हमारे दो घंटे हो चुके हैं और दालें हमारी अच्छे से सूख गई हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम फ्राई कर लेते हैं। तो सबसे पहले मखानों को हम अच्छे से इस तरह डालेंगे और उसको फ्राई करके निकाल लेंगे। उसके बाद हम मखानों को डाल, निकालने के बाद हम डाले हैं मूंगफली, क्योंकि मूंगफली भी हमें सारी चीज़ें फ्राई करके ही लेना है। तो मूंगफली को भी हम फ्राई कर लेंगे इस तरह से चलाते हुए, और कुछ भी इसमें नहीं ऐड करना है, डायरेक्टली ये सारी चीज़ें डालकर हमें इनको फ्राई करना है। तो देखिए मूंगफली को भी कलर चेंज हो चुका है, तो अब मूंगफली भी निकाल लेते हैं। अब मूंगफली निकालने के बाद हम इसमें काजू डाल देते हैं। तो काजू ज़्यादा लग रहे थे मैं तो मैंने निकाल दिया है। तो चार काजू भी मैंने इसमें डाले हैं, क्योंकि बादाम काफ़ी हैं तो फिर काजू मैंने कम कर दिया है। तो अब इनको भी मैंने अच्छे से मतलब थोड़ा सा भून लेना है, उसके बाद इनको भी निकाल देंगे। तो देखिए इनका भी याद रखना, हमें स्लो आंच में ही करना है ये सारी चीज़ें, क्योंकि अगर हाई आंच में करेंगे ना तो ये पकेगा नहीं, जल जाएगा। तो वो भी पक चुके हैं। तो अब बादाम भी हमारे देखिए अच्छे से फूल चुके थे, उसके बाद हमने निकाल लिया है। अब इनको भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। इनको भी मतलब और उसके बाद हम इनको भी निकाल लेंगे अच्छे से पकने के बाद। तो देखिए और लगातार तो हमें लगातार इसको चलाते रहना है, चलाना बिल्कुल भी नहीं बंद करना है। और देखिए बादाम का भी कलर चेंज होने लगा है, तो इनको भी अब थोड़ा सा और पकाएंगे एक मिनट तक, और चलाना बिल्कुल भी नहीं बंद करना है। और इनको पकने के बाद अब इनको भी निकाल लेंगे। देखिए अब मैं इनको भी सारे को निकाल लेती हूँ और रख देती हूँ। उसके बाद हमने डाला है इसमें दलिया, तो दलिया को भी हमें भुनना है। तो अब दलिया को भून लेते हैं, तो हमें अच्छे से भूनना है। दलिया को भूनने में हमें पाँच से सात मिनट लग जाएंगे।
तो हमारी दलिया भून चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम दालें जो सूखने के लिए रखी थी तो देखिए अच्छे से सूख चुकी हैं। आप लोग देख सकते हैं एक बीच में पानी हाथों में नहीं लग रहा, अच्छे से सूख चुकी हैं। तो अब हमें सारे दाल और दालें और चावल ये सारे भुनना है। तो उनको भी हमने एक ही साथ डाल दिया है सारा और इस तरह से चलाते हुए हमें भुनना है। तो हम इसको चलाते रहेंगे और स्लो आंच में ये सारी चीज़ें, सारा काम हमें करना है। तो इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे। आप लोग देख सकते हो मैं किस तरह से चला रही हूँ। और इसमें ख़ास बात ये है कि इसको भुनने में कम से कम सात से आठ मिनट, दस मिनट तक समय लग सकता है। दस मिनट तो लग ही जाएगा। और जब ये भून जाएँगे ना तो अभी देख रहे हो आप किस तरह से ये हमारे इसमें करछी में मतलब चिपक रही हैं दालें। तो ये जब आप आगे देखोगे ना, जब अच्छे से ये भुन जाएँगी तो ये इसमें चिपकेंगी नहीं। इसकी एक ख़ास ये पहचान है कि जब ये अच्छे से भुन जाएँगे तब ये चिपकती नहीं है। अभी ये अच्छे से भुनी नहीं है, इसलिए करछी में चिपक रही हैं। आप लोग देख सकते हैं दालें सारे कितनी चिपक रही हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये जब अच्छे से भुन जाएँगे तो ये अपने आप से छोड़ देगी, मतलब ये करछी में चिपकेगी नहीं। एक एक उठाकर आप देखोगे आगे तो देखिए अभी मैं इसको लगातार चला ही रही हूँ और मुझे पाँच मिनट हो गए हैं चलाते। अभी भी ये वैसी के वैसी है, मतलब थोड़ा सूखी है पर अभी भी चिपक रही है। तो अभी हम और देखिए हम चला रहे हैं। तो अब मेरे सात से आठ मिनट हो चुके हैं यहाँ पर इसको मतलब चलाते चलाते भुनते भुनते। तो देखिए अभी हम भुन ही रहे हैं, अभी भी ये पकी नहीं है और इसको हमें अभी और पकाना है, मतलब फ्राई करना है, अच्छे से हमें भुनना है, क्योंकि हम बच्चे के लिए बना रहे हैं ना, तो हमारी हर चीज़ परफेक्ट होना चाहिए। अगर थोड़ी सी भी ये कच्चापन रह गया तो बच्चों की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस बात का हमें ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि हम अपने हाथ से बना रखे बना रहे हैं तो बच्चे के लिए कोई भी प्रॉब्लम ना हो और सबसे बेहतर बना सकें। हमारा यही सोचना है कि हम अपने हाथ से कोई भी चीज़ अपने बच्चे के लिए करते हैं तो सबसे बेहतर कर सकें। इसलिए मैं आपको हर एक चीज़ बड़े ही आसानी से और बड़े आसान तरीके से बनाना बता रही हूँ। आप घर पर कैसे cerelac बना सकते हो बच्चे के लिए और बहुत ही आसान तरीके से। तो देखिए अभी भी चिपक रही है तो नौ मिनट हो चुकी हैं और दस से बारह मिनट मेरे को अब लग रहा है कि लग जाएँगे क्योंकि मैं सोच रही थी दस मिनट में प्रोसेस हो जाएगा पर नहीं हुआ। तो देखिए, अब इस तरह से दाल अभी भी चिपक रही है। अब ये लग रहा है कि अब बस थोड़ी ही कसर रह गई है ये भुनने में। तो देखिए अभी तो देखिए अब ये अच्छे से भुन चुकी है। आप लोग देख सकते हो इसका कलर चेंज हो गया है और ये अच्छे से भुन चुकी है। मैं आपको अभी उठाकर इसको दिखाऊँगी मतलब कि कैसे अब करछी पे नहीं चिपक रही है। तो मतलब इसका मतलब यही होता है कि यह अब अच्छे से भुन चुकी है। अब मैं आपको एक एक चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से आसानी से बता रही हूँ। तो आप देख रहे हैं करछी पे एक भी नहीं चिपकी है और ना ही एक भी चिपक रही है। और ये अच्छे से बिल्कुल पक चुकी है। मैं बहुत ही देखिए, इसमें छेद वाली मैंने लिया है ना तो इसमें एक दो ज़रूर जा रही है, पर वैसे एक भी नहीं चिपक रही है। तो ये अच्छे से भून चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर देंगे और गैस को ऑफ़ करने के बाद हमें अभी यहाँ पे चलाते रहेंगे। एक से दो मिनट तक अभी इसको चलाते रहेंगे, क्योंकि गर्म है तो चलाएँगे ताकि कहीं तो इसको और चला देते हैं। तो देखिए हमने अब चलाना इसको बंद कर दिया है। तो अब हमने मिक्सी का जार लिया है। तो अब सारी चीज़ों को हम यहाँ पे पीसेंगे। तो सबसे पहले हम मखानों को अच्छे से पीस लेते हैं। तो हमने मखाने डाल दिया है। आप मखाने चाहो तो डालिएगा, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो, पर डालिएगा तो अच्छा ही होता है। तो देखिए ये पीस चुकी हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, क्योंकि इसमें थोड़े बड़े बड़े टुकड़ों में है तो मैं इसको छान लूँगी। छानने से क्या होगा, महीन टुकड़ा नीचे चला जाएगा और बाकी ऊपर रहेगा। तो अब मैंने सारे वो काजू बादाम और मूंगफली वो कर लिया था, उसको भी इसमें डाल दिए हैं पीस कर, और इसको मैं मखाने के पाउडर के साथ मिक्स कर लेती हूँ। तो इसको मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैं दलिया पीस लेती हूँ। तो दलिया भी हमने पीस कर इसका पाउडर बना लेंगे और महीन ही पीसिएगा। तो देखिए दलिया पीस कर भी हमने इसका पाउडर बना लिया है। अब मैंने दालें डाल दिया है, तो दालें पीस कर भी दालों का पाउडर बना लेती हूँ। अच्छे से ही हमें हर सारी चीज़ें पीसना है ताकि हमारा अच्छे से सारी चीज़ें पीस जाएं और अच्छे से ये हो सके। तो देखिए मैंने सारी चीज़ें अच्छे से पीस लिया और सारे अपने हाथ से पीसी है एकदम महीन, ताकि मेरे बच्चे को कोई सी कोई भी प्रॉब्लम ना हो।
तो अब हम क्या करेंगे, सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स कर देंगे दलिया को। और वो जो हमने मखाने का और काजू बादाम और मूंगफली का पाउडर बनाया था, सारी चीज़ों को एक ही में अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए मैं इस तरह से मिक्स कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से मिक्स हो चुके। और ये अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको एक जार पे भरकर रख देंगे ताकि हवा ना जाए और अच्छे से ये ख़राब भी ना हो।
हम इसको।
तो देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो फ्रेंड्स, हमारा घर पर बहुत ही अच्छा सेरेलेक्स और हेल्दी बच्चे के लिए बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसको कंटेनर में या किसी जार में भरकर रख देंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और मुझे कमेंट कमेंट करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.